जय गुरुदेव मित्रों मित्रों GBS Palmistry चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो को देख सकें। मित्रों, आज का विषय है कि हमें कौन सा हाथ dekhna chahiye, ये एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन भी रहता है। तो आज हम इसी विषय पर चर्चा करने वाले हैं कि हमें कौन सा हाथ dekhna chahiye। देखिए, मान्यता ये है कि भारतीय सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार अगर प्राचीनता से देखें यहाँ पर तो पुरुषों का तो दायां हाथ dekhna chahiye और स्त्रियों का बायां हाथ देखने का मतलब प्रावधान वहाँ पर दिया गया है। लेकिन वो समय कुछ और था और आज का समय विशेष तौर पे बहुत बदल गया है। अब स्त्रियां भी बढ़ चढ़कर समाज के अंतर्गत भागीदारी रखती हैं, अर्थात समाज के या घर परिवार के निर्णय को लेने में स्त्रियां भी अब आगे रहती हैं। तो अब स्त्रियां भी किसी पर निर्भर नहीं है, ये कह सकते हैं। तो अब स्त्रियों के केस में भी हम यहाँ पर कह सकते हैं कि पुरुषों का और महिलाओं का या स्त्रियों का दायां हाथ देख सकते हैं। बस यहाँ पर आपको बस एक ही बात का ध्यान रखना है, निर्भरता। जो व्यक्ति निर्भर है किसी भी व्यक्ति पर, तो वहाँ पर मतलब आपको बायां हाथ dekhna chahiye, अन्यथा दायां हाथ dekhna chahiye, चाहे वह स्त्री है या पुरुष हो। देखिए, जो एक, जो पुरुष का, पुरुष तो काम कर ही रहे हैं अपने जीवन यापन को चलाने के लिए, आजीविका को चलाने के लिए, व्यक्ति कार्य करता है, स्वतंत्र रहता है और अपने जीवन के निर्णय स्वयं ले लेता है। तो इस प्रकार पुरुषों का तो दायां हाथ देखते ही हैं। महिलाओं की बात करते हैं तो जो महिला जॉब करती है या फिर अपने जीवन के अंतर्गत जो हर तरीके से जो निर्णय लेने में स्वतंत्र है, तो वहाँ पर आप कहीं ना कहीं वहाँ पर महिलाओं का भी दायां हाथ ही dekhna chahiye। इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए कि जो भी व्यक्ति स्वतंत्रता के साथ अपना जीवन, अपने निर्णय लेने में स्वतंत्र है और अपनी आजीविका चलाने के लिए वो भी महिलाएं भी मतलब नौकरी वगैरह करती हैं, जॉब वगैरह कर रही हैं, तो वहाँ पर आपको उनका भी दायां हाथ dekhna chahiye, तब वहाँ पर आपको एक अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। इसके साथ ही देखिए, कुछ व्यक्ति ये भी का ये भी रहता है कि वे बाएं हाथ से लिखते हैं, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना चाहिए क्योंकि कुछ ये जो पश्चिम के विद्वान होते हैं वे मानते हैं कि जो जिस हाथ से हम लिखते हैं उसको हम एक्टिव हाथ कहते हैं और दूसरा हाथ पैसिव हाथ होता है। तो यहाँ पर जो देखने को बताया गया है वो एक्टिव हाथ को देखने को बताया गया है। और आप ये भी देखेंगे कि जो हाथ हमारा एक्टिव होता है, अर्थात नॉर्मली तो हम दायां हाथ ही हमारा एक्टिव होता है, लेकिन कुछ व्यक्तियों का बायां हाथ एक्टिव होता है, अर्थात वो अपने सारे के सारे कार्य बाएं हाथ से करते हैं। तो वहाँ पर हम देख सकते हैं कि उस हाथ की रेखाओं में भी एक चमक अलग ही दिखाई देती है। जो हाथ हमारा एक्टिव होगा वहाँ पर आपको हाथ की रेखाओं में काफ़ी अच्छी चमक दिखाई देगी, और जो नहीं होगा वो थोड़ा सा धूमिल कह सकते हैं, फीकी कह सकते हैं, उस हाथ की रेखाएं फीकी कह सकते हैं, जो हाथ हमारा एक्टिव नहीं होता, पैसिव होता है। तो वहाँ पर आपको निर्णय ले-, लेना यही है कि जिन व्यक्ति का हाथ एक्टिव बायां है तो फिर वे अपना बायां हाथ को देखें। वैसे आपको हम बता दें कि हाथ जब आप देखें, अ, देखा, देखें तो वहाँ पर मतलब दोनों ही हाथों को dekhna chahiye। जो लक्षण आपको दोनों हाथों में दिखाई देते हैं उन पर विशेष विचार करना चाहिए, क्योंकि उनका आपके जीवन के अंतर्गत विशेष प्रभाव आप पर पड़ने वाला है। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना चाहिए। मित्रों, जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय गुरुदेव।